भगवान शिव हिंदुओं के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण देवता है। उन्हें हिंदू पौराणिक कथाओं में विनाशक के रूप में जाना जाता है। श्रावण महीने में शिवजी के भक्त कावड़ लेकर उन्हें जल चढ़ाने जाते हैं, लेकिन झारखंड के रामगढ़ ज़िले में एक ऐसा मंदिर है जहाँ हर दिन चमत्कार होता है। यहाँ साल भर चौबीसों घंटे शिवजी का अभिषेक स्वयं माँ गंगा करती हैं। भगवान शिव को समर्पित टूटी झरना मंदिर झारखंड के राजगढ़ ज़िले के मांडू ब्लॉक के एक गाँव बोगाबर में स्थित है, जहाँ माना जाता है कि देवी गंगा स्वयं शिवलिंग पर जल डालती हैं। सबसे दिलचस्प बात यह है कि यह जल की धारा सदियों से बहती आ रही है। झारखंड के रामगढ़ में एक ऐसा मंदिर है दोस्तों, जहाँ भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर जल अभिषेक कोई और नहीं, स्वयं गंगा माता करती हैं। मंदिर का रहस्य यह है कि यहाँ अभिषेक साल के बारह माह और चौबीस घंटे लगातार होता है। ये पूजा सदियों से चली आ रही है। लोक का वंदती है कि इस मंदिर का उल्लेख हिंदू पुराणों में भी मिलता है। भक्तों की आस्था है कि यहाँ पर मांगी गई हर मुराद पूरी होती है और ये मंदिर अंग्रेज़ों के ज़माने से जुड़ा है इसका इतिहास। झारखंड के राजगढ़ ज़िले में स्थित इस प्राचीन शिव मंदिर को लोग टूटी झरना मंदिर के नाम से जानते हैं। मंदिर का इतिहास 1925 से जुड़ा हुआ है। ऐसा माना जाता है कि 1925 में कुछ अंग्रेज़ अधिकारी इस इलाके में रेलवे लाइन बिछाने का काम कर रहे थे। तब उन्होंने ये चमत्कार देखा। इस चमत्कार को देखकर वो हैरान रह गए। धीरे धीरे ये बात दूर दूर तक प्रचलित होती गई और दिनों दिन इस मंदिर में आने वाले श्रद्धालुओं की भीड़ बढ़ती ही गई। दरअसल अंग्रेज़ अधिकारी यहाँ पानी की के लिए खुदाई का काम करवा रहे थे। उसी दौरान उन्होंने ज़मीन के अंदर कुछ गुंबद नुमा चीज़ दिखाई पड़ी। अंग्रेज़ों ने इस बात को जानने के लिए पूरी खुदाई करवाई और अंत में ये मंदिर पूरी तरह से नज़र आया। अंग्रेज़ों ने जो इसे एक शिवलिंग स्थापित मंदिर के रूप में पाया, लेकिन शिवलिंग के ठीक ऊपर देवी गंगा की एक मूर्ति थी जहाँ से पानी लगातार निकल रहा था। इस दृश्य को देखकर वो और भी हैरान रह गए। ये पानी देवी की नाभि के नीचे से बह रहा था और उनके दोनों हाथों से शिवलिंग पर ऐसे गिर रहा था जैसे देवी की मूर्ति शिवलिंग पर पानी डाल रही हो। हैरानी की बात यह है कि पानी अभी भी देवी गंगा की मूर्ति के माध्यम तक से बहता है और तब से एक बार भी नहीं रुका है। खुदाई पूरी होने के बाद मंदिर के अंदर भगवान भोले का शिवलिंग मिला और उसके ठीक ऊपर माँ गंगा की सफ़ेद रंग की प्रतिमा मिली। प्रतिमा की नाभि से अपने आप जल निकलता रहता है, जो उनके दोनों हाथों की हथेली से गुजरते हुए शिवलिंग पर गिरता है। मंदिर के अंदर देवी माता की प्रतिमा से स्वयं पानी निकलना अपने आप में एक कौतूहल का विषय बना हुआ है। खुदाई के बाद से आज तक यह रहस्य बना हुआ है। इस रहस्य को जानने के लिए कई वैज्ञानिकों ने इसके ऊपर शोध भी किया और जानने की कोशिश की, कि आखिर इस पानी का स्रोत कहाँ है, लेकिन दर्शकों आज तक इस रहस्य को कोई भी सुलझा नहीं पाया है। भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर जलाभिषेक कोई और नहीं, स्वयं गंगा माता करती हैं। मंदिर का रहस्य ये है कि यहाँ अभिषेक साल के 12 माह और 24 घंटे लगातार होता है। ये पूजा सदियों से चली आ रही है। लोक का वंदती है कि इस मंदिर का उल्लेख हिंदू पुराणों में भी मिलता है। भक्तों की आस्था है कि यहाँ पर मांगी गई हर मुराद पूरी होती है और ये मंदिर अंग्रेजों के ज़माने से जुड़ा है। दोस्तों, भगवान को कोई माने या ना माने, लेकिन वो अपनी शक्ति और मौजूदगी का एहसास करा ही देते हैं। जो देवी शक्ति का अनोखा चमत्कार है, वो हमें चमत्कारी मंदिर झारखंड में देखने को मिलेगा। इस मंदिर की मान्यता या रहस्य के बारे में सुनकर विश्वास करना मुश्किल हो जाता है। यही वजह है कि ऐसे चमत्कारी और रहस्यमयी मंदिर हमेशा से ही भक्तों की आस्था का केंद्र है। ये अब तक रहस्य बना हुआ है। लोक मान्यता है कि शिवलिंग पर जलाभिषेक कोई और नहीं, स्वयं माँ गंगा करती हैं। यहाँ लगाए गए दो हैंडपंप भी रहस्यों से घिरे हुए हैं। यहाँ लोगों को पानी के लिए हैंडपंप चलाने की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि इसमें से स्वयं ही पानी नीचे बहता रहता है। वहीं मंदिर के पास से ही एक नदी गुजरती है जो बिल्कुल सूखी हुई है, लेकिन भीषण गर्मी में भी इन हैंडपंपों से पानी लगातार निकलता रहता है। लोग दूर दूर से यहाँ पूजा करने आते हैं और साल भर मंदिरों में श्रद्धालुओं का तांता लगा रहता है। श्रद्धालुओं की आस्था है कि टूटी झरना मंदिर में जो कोई भक्त भगवान के इस अद्भुत रूप के दर्शन कर लेता है, उसकी मन की मुराद पूरी हो जाती है। भक्त महादेव पर गिरने वाले जल को प्रसाद के रूप में ग्रहण करता है और इसे अपने घर ले जाकर अपने परिवार के लोगों के बीच में बांटता है और ऐसा कहा जाता है कि इससे मन में बहुत शांति मिलती है। यह मंदिर झारखंड के राजगढ़ जिले से आठ किलोमीटर की दूरी पर है, जहां शिवजी के शिवलिंग पर खुद मां गंगा अभिषेक करती हैं।